नमस्कार कोरोना वैस्विक माहमारी के खिलाब लड़ते लड़ते अब हम अनलोग टू में प्रवेश कर रहे हैं और हम उस मौसम में भी प्रवेश कर रहे हैं जहां सर्दी, जुखाम, खांसी, बुखार यह सारे नजाने क्या क्या होता है यह मामले बढ़ जाते हैं ऐसे में मेरी आप सभी देशवाशियों से प्रार्फना है कि ऐसे समय अपना ध्यान दखिए साथियों यह बात सही है कि अगर कोरोना से होने वाली मृत्युदर को देखें तो दुनिया के अनेक देशों की तुन्ना में भारत संबली हुई स्थिती में है समय पर किये गए लॉकडाउं और अन्य फैसलों ने भारत में लाखों लोगों का जीवन बचाया है लेकिन हम ये भी देख रहे हैं कि जब से देश में अनलोक बन हुआ है व्यक्तिगत और सामाजिक वहवार में लापरवाही जड़ा बढ़ती ही चली जा रही है पहले हम मास को लेकर दो गज की दूरी को लेकर 20 सेकंड तक दिन में कई बार हाथ दोने को लेकर बहुत सतर्ग थे लेकिन आच जब हमें जादा सत्रक्ता की जरूरत है तो लापरवाही बढ़ना बहुत ही चिल्टा का कारण है साथियों लोकडाउन के दौरा पहुत गंभीता से नियमों का पालन किया गया था अब सरकारों को स्थानिय निकाय की संस्थाओं को देश के नागीकों को फिर से उसी तरह की सत्रक्ता दिखाने की ज़रूरत है विशेशकर कंटेंडमेंट जोन्स उस पर तो हमें बहुत जान देना होगा जो भी लोग नियमों का पालन नहीं कर रहें हमें उन्हें टोकना होगा रोकना होगा और समझाना भी होगा अभी आपने खबरों में देखा होगा एक देश के प्रधान मंत्री पर तेरा हजार रुपिय का जुर्माना इसलिए लग गया क्योंकि वो सार्वजनिक स्थल पर मास्क पहने बिना गए थी भारत में भी स्थानिय प्रशासन को इसी चुस्ती से काम करना चाहिए यह 130 करोड देश वास्चों के जीवन की रक्षा करने का ब्यान है भारत में गाउं का प्रधान हो या देश का प्रधान नत्री कोई भी नियमों से उपर नहीं है साथियों लॉकडाउन के दौरान देश की सर्वोच्च प्रात्विक्ता रही ऐसी स्थिती ना आये कि किसी गरीब के घर में चूला न जले केंद्र सरकार हो राज्य सरकारें हो सिविल सोसाइटी के लोग हो सभी ने पूरा प्रयास किया कि इतने बड़े देश में हमारा कोई गरीब भाई भेन भूखा नसो देश हो या व्यक्ति समय पर फैसले लेने से संबेदन सिलता से फैसले लेने से किसी भी संकट का मकाबला करने कि शक्ति अनेक गुना बढ़ जाती है इसलिए लॉक्डाउन होते ही सरकार प्रदान मंत्री गरीब कल्यान योजना लेकर आए इस योजना के तहट गरीबों के लिए कौने दो लाग करोड रुपिय का पैकेज दिया गया साथियों बीते तीन महिनों में बीस करोड गरीब परिवारों के जंदन खातों में सीधे 31,000 करोड रुपिया जमा करवाए गए इस दोरान नव करोड से अधिक किसानों के बैंक खातों में 18,000 करोड रुपिय जमा हुए इसके साथ ही गावों में स्रमीकों को रोजगार देने के लिए प्रधान मंत्री गरीब कल्या रोजगार अभ्यान तेज गती से आरम कर दिया गया है इस पर सरकार पच्चास हजार करोड रुपिय खर्च कर रही है लिकिन साथियों एक और बड़ी बात है जिसने दुनिया को भी हरान किया है आस्चरे में डुबो दिया है वो ये कि कोरोणा से लड़ते हुए भारत में असी करोड से जादा लोगों को तीन महने का राशन याने परिवार के हर सदस्य को पांच किलो गेहूं या चावल मुक्त दिया गए इसके अतिरिक प्रती परिवार हर महिने एक किलो दाल भी मुप्त दी गई यानि एक तरस से देखे तो अमेरिका की कूल जनसंख्या से डाई गुना अधिक लोगों को ब्रिटेन की जनसंख्या से बारा गुना अधिक लोगों को और यूरोपियन यूनियन की आबादी से लगभग दो गुने से जादा लोगों को हमारी सरकार ने मुप्त अनाज दिया है साथियों आज मैं इसी से जुड़ी एक महत्वपूर्ण गोश्णा करने जा रहा हूँ साथियों हमारे यहां वर्षा रूतु के दोरां और उसके बाद मुख्य तोर पर क्रिसिक शेत्र में अग्रिकल्चर सेक्टर में ही ज्यादा काम होता है अन्य दूसरे सेक्टरों में थोड़ी सुस्ती रहती है जुलाई से धीरे धीरे त्योहारों का भी माहोल बनने लगता है अब आप देखिए अभी पांच जुलाई को गुरुपुर्णी बाहा है फिर शावन शुरू हो रहा है फिर पंद्रा अगस्त आएगी रक्षा बंदन आएगा कृष्णा जन्मास्त में आएगी गनेश चतुर्थी आएगी ओनम होगा और आगे जाएं तो खाटी गुरू है नवरात्री है गुर्गा पूजा है दर्शारा है दिपावली है छटी महिया की पूजा है तो हारों का यह समय जरूरते भी बढ़ाता है खर्च भी बढ़ाता है इन सभी बातों को ध्यान में रखते हुए यह फैसला लिया गया है कि प्रधान मंत्री गरीब कल्यान अन्य योजना का विस्तार अब दिवाली और छट पूजा तक यानि नवंबर महिने के आखिर तक कर दिया जाएगा यानि असी करोड लोगों को मुप्त अनाज देने वाली ये योजना अब जुलाई अगस्त सितंबर अक्तूबर नवंबर में भी लागू रहेगी सरकार द्वारा इन पांच महिनों के लिए असी करोड से जादा गरीब भाई बहनों को हर महिने परिवार के हर सदस्य को पांच किलो गेहूं या पांच किलो चावल मुप्त मुहिया कराया जाएगा और साथ ही प्रत्यक परिवार को हर महिने एक किलो चनाभी मुप्त दिया जाएगा साथियों प्रदान मंत्री गरीब कल्यान अन्य योजना के इस विस्तार में नब्वे हजार करोड रुपिय से जादा खर्च होंगे और अगर इसमें पिछले तीन महने का खर्च पे जोड़ दें तो ये करीब करीब डेड़ लाग करोड रुपिया हो जाता है अब पूरे भारत के लिए हमने एक सपना देखा कई राज्यों ने तो बहुत अच्छा काम भी किया है बाकी राज्यों पर भी हम आगरे कर रहे हैं कि इसको काम को आगे बढ़ा है और काम क्या है अब पूरे भारत के लिए एक राशनकार की बवस्ता भी हो रही है यानि एक राश्ट एक राशनकार वन नेशन वन राशनकार इसका सबसे बड़ा लाप उन गरीब साथियों को मिलेगा जो रोजगार या दूसरी आवश्यक्ताओं के लिए अपना गाउं छोड़कर के कहीं और जाते हैं किसी और राज्य में जाते हैं साथियों आज गरीब को जरूरत मंद को सरकार अगर मुप्त अनाज दे पा रही है तो इसका स्रे प्रमुकृप से दो वर्गों को जाता है पहला हमारे देश के महंतिक इसां हमारे अन्नदेता और दूसरा हमारे देश के इमानदार टैक्सपेयर आपका परिश्रम आपका समर्पन ही जिसकी वजह से देश ये मदद कर पा रहा है आपने देश का अन्न भंडार भरा है इसलिए आज गरीब का समिक का चुला जल रहा है आपने इमानदारी से टैक्स भरा है अपना दाई तो निभाया है इसलिए आज देश का गरीब इतने बड़े संकट से मुकावला कर पा रहा है मैं आज हर गरीब के साथ ही देश के हर किसान हर टैक्स प्रेयर का रुड़े से बहुत बहुत अभिनंदन करता हूं उन्हें नमन करता हूं साथियो आने वाले समय में हम अपने प्रयासों को और तेज करेंगे हम गरीब पीडीद शोसीद वंचीद हर किसी को ससक्त करने के लिए निरंतर काम करेंगे हम सारी एहत्याद वरत्ते हुए economic activities को और आगे बढ़ाएंगे हम आत्मंदिर भर भारत के लिए दिन रात एक करेंगे हम सब local के लिए vocal होंगे इसी संक्रप के साथ हम 130 करोड देश्वासियों को मिलजुल करके संक्रप के साथ काम भी करना है आगे भी बढ़ना है फिर से एक बार मैं आप सबसे प्रांसना करता हूं आपके लिए भी प्रांसना करता हूं आप से आंग्रह भी करता हूं आप सभी स्वस्त रहिए दो गज की दूरी का पालन करते रहिए गमच्छा फेसकवर मांस यह हमेशा उप्योग कीजिए कोई लाग परवाही मत बरत इसी आग्रह इसी कामना के साथ मैं आप सभी को बहुत बहुत शुब कामनाई देता दन्यवाद